Hello दोस्तों, इस वीडियो में Weekly Current Affairs को डिस्कस करेंगे, यानी कि 1 जनवरी से लेकर 7 जनवरी तक टॉप 50 Current Affairs को डिस्कस करेंगे। तो आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन। अगला क्वेश्चन है, मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी कहाँ पे स्थापित किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश के मेरठ में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने अंडर 19 एशिया कप को जीता है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए इंडिया ने। तो अंडर 19 एशिया कप इसको जीता है इंडिया ने। इंडिया ने श्रीलंका को हराकर जीता है। रिसेंटली इंडियन कोस्ट गार्ड का नया डायरेक्टर जनरल कौन बना है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन डी वी एस पठानिया। अगला क्वेश्चन है, पुर्तगाली फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो का स्टैच्यू यानी कि प्रतिमा किस शहर में स्थापित किया गया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए गोवा की राजधानी पणजी में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने दो डीजी बुक को रिलीज़ किया है जिसका नाम है innovation for you and the ingenious tinkers? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी एम यानी कि अटल इनोवेशन मिशन ने। तो नीति आयोग के अटल इनोवेशन मिशन ने लॉन्च करा है दो डीजी बुक जिसका नाम है innovation for you and the ingenious tinkers. अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजी भाषा में साहित्य अकेडमी अवार्ड 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी नमिता गोखले को। तो साहित्य अकेडमी अवार्ड 2021 इसको हर साल 24 लैंग्वेजेस में दी जाती है, लेकिन इस साल अब तक 20 लैंग्वेजेस में साहित्य अकेडमी अवार्ड की अनाउंसमेंट की, की गई है, जिसमें से जो इम्पोर्टेंट इसको देख लेते हैं। तो इंग्लिश के लिए नमिता गोखले को दिया गया है उनके novel things to leave behind के लिए। वहीं पे असमीज लैंग्वेज में अनुराधा शर्मा पुजारी को उनके नोवेल जिनका नाम है इयात ए खान आरोनिया आसिल के लिए दिया गया है। वहीं पे हिंदी लैंग्वेज के लिए दया प्रकाश सिंह, सिंह को उनके नाटक सम्राट अशोक के लिए साहित्य अकेडमी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, टेस्ट क्रिकेट में सबसे तेज 100 आउट करने वाले भारतीय विकेट कीपर कौन बने? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी ऋषभ पंत। अगला क्वेश्चन है, संकल्प स्मारक निम्नलिखित में से किस राज्य या फिर यूनियन टेरिटरी में बनाया गया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी अंडमान निकोबार आइलैंड में। तो संकल्प स्मारक यह अंडमान निकोबार आइलैंड में आइलैंड में बनाया गया है in the memory of Netaji Subhash Chandra Bose. And Netaji Subhash Chandra Bose ने 30 दिसंबर 1943 को अंडमान निकोबार आइलैंड के पोर्ट ब्लेयर में पहली बार नेशनल फ्लैग को फहराया था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बिजली उत्सव का आयोजन कहाँ पे किया गया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश के वाराणसी में।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा फर्स्ट मेट्रो फेरी जिसका नाम है मुजरिस का निर्माण किया गया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए कोची शिपयार्ड के द्वारा। तो कोची शिपयार्ड ने पहला मेट्रो फेरी जिसका नाम है मुजरिस का निर्माण किया है। अगला क्वेश्चन है, स्वच्छ सुरक्षित शौचालय के लिए राइट टू पी अभियान यानी कि right to pee campaign for clean safe toilet किस शहर में लॉन्च किया गया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन डी नागपुर में, महाराष्ट्र के नागपुर में। अगला क्वेश्चन है, पंजाब नेशनल बैंक के नए एमडी तथा सीईओ किसे अपॉइंट किया गया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए अतुल कुमार गोयल को। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने प्रधानमंत्री मोदी के नाम पर सड़क का उद्घाटन किया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए सिक्किम ने। तो रिसेंटली सिक्किम ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पर सड़क का उद्घाटन करा है, ठीक है। तो इस सड़क का नाम रखा गया है नरेंद्र मोदी मार्ग एंड इस सड़क का ओल्ड नाम था जवाहरलाल नेहरू रोड। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय ने इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन यानी कि आईएसएम को लॉन्च किया है? तो इसका सही option C ministry of electronics and information technology. तो इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन इसको लॉन्च करा है ministry of electronic and information technology and present time इसके मिनिस्टर है अश्विनी वैष्णव। तो रिसेंटली कैबिनेट ने इसके लिए छिहत्तर हज़ार करोड़ अमाउंट की अप्रूवल दी है to support development of semiconductor and display manufacturing ecosystem in India. अगला क्वेश्चन है, किसे मिसेस इंडिया गैलेक्सी 2021 का ताज पहनाया गया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी डॉक्टर निकिता सोकल। अगला क्वेश्चन है, निरस्त्रीकरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में भारत का नया अस्थायी प्रतिनिधि कौन होगा? Who will be the India's new permanent representative at United Nations Conference on Disarmament? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए अनुपम रे। तो United Nations Conference on Disarmament जिसका हेडक्वार्टर है स्विट्ज़रलैंड के जेनेवा में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने दुनिया की सबसे लंबी मेट्रो लाइन खोली है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी चाइना ने। अगला क्वेश्चन है, बिहार के नए मुख्य सचिव यानी कि चीफ सेक्रेटरी किसे अपॉइंट किया गया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी आमिर सुबहानी को। तो आमिर सुबहानी जो कि 1987 बैच के आईएएस टॉपर थे एंड इन्हों मतलब इनको बिहार के फर्स्ट चीफ सेक्रेटरी बनाया गया है फ्रॉम माइनॉरिटी कम्युनिटी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय ने पढ़े भारत कैंपेन को लॉन्च किया है? तो इसका सही ऑप्शन सी एजुकेशन मिनिस्ट्री ने। तो हंड्रेड डे का रीडिंग कैंपेन पढ़े भारत कैंपेन जिसका एम है to improve learning level of students and इसको लॉन्च करा है धर्मेंद्र प्रधान ने, जो कि हमारे यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर है।
अगला क्वेश्चन है, भारत में ओमिक्रॉन की सबसे पहली मौत किस राज्य में दर्ज की गई है? तो इसका सही ऑप्शन ए महाराष्ट्र में। तो रिसेंटली महाराष्ट्र के पुणे में ओमिक्रॉन से पहली डेथ हुई है। अगला क्वेश्चन है, रिसेंटली रेलवे बोर्ड के चेयरमैन तथा सीईओ किसे अपॉइंट किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन बी विनय कुमार त्रिपाठी को। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे कनाडा का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार यानी कि कनाडा हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड जिसका नाम है ऑर्डर ऑफ कनाडा से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही option D all of the above यानी कि doctor Vaikuntham Iyer Lakshman, Navjit Bob Singh Dhillon and Pradeep Merchant, इन तीनों को कनाडा का highest civilian award order of Canada से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने अल्पसंख्यक समुदाय के मंदिरों की देखभाल के लिए पहली बार हिंदू नेताओं का निकाय स्थापित किया है? Which country set up first ever body of Hindu leaders to take care of minority communities temple? तो इसका सही ऑप्शन ए पाकिस्तान ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने भारतीय पेंगोलिन की अपनी पहली रेडियो टैगिंग पूरी कर ली है? Which state has completed its first ever radio tagging of Indian pangolin? तो इसका सही ऑप्शन ए ओडिशा ने। तो रिसेंटली ओडिशा का फॉरेस्ट एंड एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट ने रेडियो टैग्ड इंडियन पेंगोलिन को रिलीज़ करा है इनटू नंदन कन नंदनकानन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो ओडिशा ऐसा करने वाला सेकेंड स्टेट बना है आफ्टर मध्य प्रदेश। तो रेडियो टैगिंग टैगिंग होता क्या है? तो इसमें एनिमल को ट्रांसमीटर अटैच कर दिया जाता है जिससे कि एनिमल के मूवमेंट को मॉनिटर किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रीय मिशन के नए महानिदेशक यानी कि डायरेक्टर जनरल कौन बने हैं? यानी कि national mission for clean Ganga के नया डायरेक्टर जनरल कौन बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन बी जी अशोक कुमार। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतरिक्ष विज्ञान और तकनीक में अनुसंधान के लिए कल्पना चावला केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? Where has Kalpana Chawla centre for research in space science and technology been inaugurated? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी चंडीगढ़ में। तो Kalpana Chawla centre for research in space science and technology यानी कि K C C R S S T, इसका उद्घाट उद्घाटन किया गया है पंजाब के चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में। तो कल्पना चावला ये इंडियन अमेरिकन एस्ट्रोनॉट थी एंड ये पहली भारतीय ओरिजिन की महिला थी जिन्होंने स्पेस में गई थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, टेस्ला की ऑटो पायलट टीम के पहले भारतीय मूल के कर्मचारी कौन बने? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए अशोक इलुस्वामी। अगला क्वेश्चन है, जिला स्तरीय सुशासन सूचकांक रखने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन बनेगा? Which UT will become first UT to have district level good governance index? तो इसका सही उत्तर option C Jammu and Kashmir. तो डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स यानी कि DGGI इसको सेटअप किया जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जम्मू एंड कश्मीर में। एंड इस DGGI फ्रेमवर्क में 58 इंडिकेटर्स शामिल होगा एंड डिस्ट्रिक्ट को इस 58 इंडिकेटर्स में जो परफॉर्मेंस होगा उसके अकॉर्डिंग डिस्ट्रिक्ट को रैंकिंग दिया जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में world CEO winner of the year 2021 कौन बना है? तो इसका सही ऑप्शन सी किशोर कुमार येदम। तो किशोर कुमार येदम इनको मतलब world CEO winner of the year 2021 बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल के प्रमुख के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? ठीक है, who has been appointed as head of US India Business Council? Head मतलब प्रेसिडेंट। ठीक है, तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए अतुल केशव को। तो अतुल केशव जो कि इंडियन ओरिजिन के अमेरिकन डिप्लोमेट है एंड इनको recently US India Business Council यानी कि USIBC के प्रेसिडेंट बनाया गया है। और ये USIBC जो कि एक इंडस्ट्री बॉडी है एंड इसका हेडक्वार्टर है वाशिंग वाशिंगटन डीसी में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी ने 500 मिलियन के लिए इजरायली साइबर सुरक्षा कंपनी सिंप्लीफाई का अधिग्रहण किया है? Which company acquired Israeli cyber security company Cymplify for 500 million dollar? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी गूगल ने। अगला क्वेश्चन है, फ्लोरोना का पहला मामला किस देश में पाया गया है? इसका आंसर है ऑप्शन ए इसराइल में। ठीक है, तो फ्लोरोना ये मिक्सचर है कोविड नाइन्टीन एंड इन्फ्लुएंजा का। इन्फ्लुएंजा मतलब फ्लू जो कि एक वायरल इन्फेक्शन होता है जो हमारे गले एंड लंग्स को इफेक्ट करता है। ठीक है, एंड इसको मतलब फ्लोरोना को double Covid and flu infection भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहे वैष्णो देवी मंदिर किस राज्य या फिर यूटी में स्थित है? तो इसका सही उत्तर option C Jammu and Kashmir में। तो वैष्णी वैष्णो देवी टेम्पल ये जम्मू एंड कश्मीर के त्रिकुटा माउंटेन में स्थित है एंड रिसेंटली यहाँ पे स्टैम्पीड यानी कि भगदड़ मचने के कारण बारह पिलग्रिम्स यानी कि तीर्थ यात्रियों की मौत हो गई है, इसलिए यह चर्चा में है। तो ये माउंटेन मतलब ये मंदिर त्रिकुटा माउंटेन में स्थित है जम्मू कश्मीर के।
अगला क्वेश्चन है, ओमिसियोर R T P C R kit निम्नलिखित में से किसके द्वारा बनाया गया है? तो इसका सही option D Tata medical and diagnostics के द्वारा। तो ओमिसियोर ये ओमिक्रॉन कोविड नाइन्टीन वेरिएंट को डिटेक्ट करने वाला पहला R T P C R kit होगा जिसको अप्रूवल दी है आई सी एम आर ने, यानी कि Indian Council of Medical Research ने। एंड इसको किसने बनाया है? तो टाटा मेडिकल एंड डायग्नोस्टिक्स ने। अगला क्वेश्चन है, हर साल विश्व ब्रेल दिवस यानी कि वर्ल्ड ब्रेल डे कब मनाया जाता है? तो इसका सही ऑप्शन बी फोर्थ जनवरी को हर साल वर्ल्ड ब्रेल डे मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, नया कोविड नाइन्टीन वेरिएंट जिसका नाम है आई एच यू किस देश में खोजा गया है? तो इसका सही ऑप्शन ए फ्रांस में। तो आई एच यू यानी कि B B point one point six four zero point two जो कि एक न्यू कोविड नाइन्टीन वेरिएंट है। एंड इसका जो टोटल म्यूटेशन है वो फोर्टी सिक्स म्यूटेशन है जो कि अभी चल रहे ओमिक्रॉन से भी ज़्यादा है, ठीक है। एंड इसकी खोज की गई है फ्रांस में। अगला क्वेश्चन है, कौन सा राज्य देश का पहला स्मोक फ्री स्टेट बना है? तो इसका सही ऑप्शन सी हिमाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, ओ एन जी सी की पहली महिला अध्यक्ष और एम डी कौन बनी है? तो इसका सही ऑप्शन ए अलका मित्तल। तो अलका मित्तल ये first ever female chairman and MD बनी है ओ एन जी सी यानी कि oil and natural gas corporation के। एंड ओ एन जी सी इसका फॉर्मेशन हुआ था 1956 में, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। तो याद रखिएगा अलका मित्तल ये पहली महिला अध्यक्ष बनी है ओ एन जी सी की। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जल शक्ति मिनिस्ट्री के सेक्रेटरी किसे अपॉइंट किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन ए विनी महाजन को। अगला क्वेश्चन है, दक्षिणी ध्रुव की अकेली यात्रा करने वाली पहली भारतीय मूल की पहली महिला कौन बनी है? Who became the first women of Indian origin to travel solo to the South Pole? तो इसका सही ऑप्शन सी हरप्रीत चंडी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में विस्तारा एयरलाइंस के सीईओ किसे बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन ए विनोद कन्नन। अगला क्वेश्चन है, कौन सा मंत्रालय यानी कि मिनिस्ट्री ब्रांड इंडिया कैंपेन को लॉन्च करेगा? तो इसका सही ऑप्शन बी कॉमर्स मिनिस्ट्री। तो brand India campaign to boost exports यानी कि निर्यात को बढ़ावा देने के लिए ब्रांड इंडिया कैंपेन को लॉन्च किया जाएगा कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्ट्री के द्वारा। एंड प्रेजेंट टाइम इसके मिनिस्टर है पीयूष गोयल। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहे सिंधु ताई सपकाल निम्नलिखित में से कौन थी? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी सोशल वर्कर। तो ये एक समाज सामाजिक कार्यकर्ता थी एंड हाल ही में इनका निधन हो गया है एंड इनको 2021 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बैंक डी एस आई बी के रूप में बना रहेगा? Which of the following bank continue to be remain as D S I B?
तो इसका सही option D all of the above, यानी कि H D F C bank, S B I and I C I C bank. तो रिसेंटली आर बी आई ने कहा है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी कि S B I, I C I C bank and H D F C bank ये मतलब डी एस आई बी के रूप में बना रहेगा, यानी कि डोमेस्टिक सिस्टमिकली इम्पोर्टेंट बैंक। तो वैसे बैंक डी एस आई बी के अंडर आते हैं जिसको मतलब इम्पोर्टेंट बैंक माना जाता है। मतलब इसके फेलियर होने के कारण जो हमारे कंट्री के इकोनॉमी को ह्यूज इम्पैक्ट पड़ सकता है, यानी कि their failure means huge impact on the country's economy. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने I M P S transaction limit को दो लाख से बढ़ाकर पाँच लाख रुपए कर दी है? तो इसका सही ऑप्शन बी एस बी आई ने। तो रिसेंटली एस बी आई ने I M P S transaction को बढ़ाकर पाँच लाख तक कर दी है, यानी कि अगर पाँच लाख तक तक आ, तक का ट्रांजैक्शन इंटरनेट बैंकिंग या फिर मोबाइल बैंकिंग के थ्रू करते हैं तो एस बी आई कोई भी चार्ज नहीं काटेगा। तो मोबाइल बैंकिंग में एस बी आई का योनो ऐप भी शामिल है। तो आई एम पी एस यानी कि इमीडिएट पेमेंट सर्विस, इनके ऑनर है एन पी सी आई यानी कि national payment corporation of India, जिसका हेडक्वार्टर है महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई में। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला क्रिप्टो करेंसी जिसका नाम है आई सी फिफ्टीन का वैश्विक सूचकांक किसने पेश किया है? Who introduce India's first global index of crypto currencies I C fifteen? तो इसका सही ऑप्शन बी क्रिप्टो वायर। अगला क्वेश्चन है अगला क्वेश्चन है, हाल ही में नीट 3.0 किसने लॉन्च किया है? तो इसका सही ऑप्शन बी धर्मेंद्र प्रधान ने। तो नीट 3.0 यानी कि national educational alliance for technology 3.0 and it is a single platform that will provide the best developed ed tech solution and source to student of the country.